नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप इस सर्दी के मौसम में अपना अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। इस मौसम में कितनी हरी हरी सब्जियाँ खाने को मिलती हैं। तो बताइए, ये फल, सब्जियाँ, दालें, अनाज हमें किन से मिलती हैं? साथ ही सांस लेने के लिए हमें ऑक्सीजन की जरूरत होती है। तो ऑक्सीजन हमें कौन प्रदान करता है? पेड़। तो ये पेड़ हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग है। पेड़ों की सघनता वाला क्षेत्र, यानी कि ऐसा क्षेत्र जहाँ पर पेड़ बहुत अधिक मात्रा में हो, उसे वन कहते हैं। वन विभिन्न जीव जंतुओं का निवास स्थान भी है। वनों से हमें लकड़ी, औषधियां आदि भी मिलती हैं। वन वर्षा लाने में भी सहायक हैं। आज हम वनों के बारे में जानेंगे, लेकिन इन वनों का महत्वपूर्ण हिस्सा है हमारे पेड़। आज हम विभिन्न तरीके से पेड़ बनाना सीखेंगे। पेड़ बनाने के लिए हमें चाहिए ग्रीन एंड ब्राउन क्ले और वाइट पेस्टल शीट या ड्राइंग शीट। सबसे पहले हम अपनी वाइट शीट लेकर उसके ऊपर ब्राउन क्ले रखेंगे और हल्के हाथ से इस क्ले को प्रेस करेंगे और इस तरह से इसे पेड़ के तने की शेप देंगे। अब तना तैयार हो जाने के बाद हम ग्रीन क्ले से छोटी-छोटी गोलियां बनाएंगे। अब इस तने के ऊपर सबसे पहले हम पांच गोलियां रखेंगे। इनको रखने के बाद अपने अंगूठे की मदद से इनको प्रेस करेंगे। इस तरह से प्रेस करेंगे जैसे कि माथे पर तिलक की शेप होती है, यानी लड़के जिस तरह से अपने माथे पर तिलक लगाते हैं उसी शेप में। अब अगली लाइन में हम चार गोलियां रखेंगे और उसको फिर अंगूठे से प्रेस करेंगे। इसके बाद अगली लाइन में तीन, फिर दो और फिर एक गोली रखेंगे और इसी तरह से प्रेस करते जाएंगे। यह देखिए, हमारा क्ले से सुंदर सा पेड़ तैयार है। पेड़ बनाने के लिए हमें चाहिए एक tissue paper, brown sketch pen या क्रेयॉन, एक paint brush, yellow and green poster या वाटर कलर्स और एक प्लेट। सबसे पहले A four size white pastel sheet या ड्राइंग शीट लेकर उस पर हम ब्राउन कलर से पेड़ का तना ड्रॉ करते हैं। इसके बाद इस तने को हम इसी रंग से फिल भी कर देंगे।
अब एक प्लेट में अपने ग्रीन और येलो कलर्स लेते हैं। अब टिश्यू पेपर को हल्के हाथ से क्रश करके इन कलर्स में डिप करेंगे और अपने पेड़ के पत्तों की छाप बनाएँगे। ध्यान रखेंगे कि हल्के हाथ से डिप करें और हल्के हाथ से ही पत्तों की छाप बनाएँ। देखिए कितना सुंदर हरा भरा पेड़ तैयार है।
इसे बनाने के लिए हमें चाहिए व्हाइट, ग्रीन और brown pastel sheets, gum, black sketch या मार्कर, पेंसिल, स्केल और सीजर्स। सबसे पहले हम ब्राउन कलर के पेपर से एक आयताकार आकृति काटेंगे। अब इसे एक कोने से शुरू करके मोड़ना शुरू करेंगे। ध्यान रखें कि थोड़ा टाइटली ही मोड़ें ताकि यह खुले नहीं। अब इसे मोड़ते मोड़ते दूसरे कोने तक ले आएँगे और अंत में इस कोने को चिपका देंगे। इस तरह से हमारा पेड़ का आधार तैयार हो रहा है। अब एक साइड से कैंची से कट करके इसको बराबर का कर देंगे। अब इस तने में हमें जड़ें बनाने के लिए कैंची से तीन चार कट लगाने हैं ताकि इसको हम मोड़कर जड़ों की शेप दे दें और यह हमारे पेपर पर आसानी से चिपक जाए। अब हरी पेस्टल शीट लेकर उससे हम पत्तियाँ बनाएँगे। पेंसिल से ड्रॉ करके हम अच्छे से पत्तियाँ काट सकते हैं। पत्ती काटने के बाद हम उसे बीच में से मोड़ेंगे। इस तरह से पत्ती की सेंटर लाइन आ जाएगी। अब इस सेंटर लाइन को ब्लैक स्केच से बना देंगे। अब पत्ती के एक किनारे पर हम कैंची से थोड़ी-थोड़ी दूरी पर कट लगाएँगे। इसी तरह से दूसरे किनारे पर भी कैंची से कट लगा देंगे। अब इन पत्तियों को हम अपने पेड़ के तने से जोड़ेंगे। इस तरह से हमारा पेड़ तैयार है। अब इसी तरह से हम पाँच से छह पेड़ तैयार कर लेंगे और उन्हें वाइट पेस्टल शीट लेकर उस पर चिपका कर अपना सुंदर सा वन तैयार कर सकते हैं।
धन्यवाद।